हेलो प्यारे बच्चो आज हम इस वीडियो में सिखेंगे एल साइलेंट वर्ड जिसमें एल साइलेंट होता है ऐसे वर्ड जिसमें जी एक्ट साइलेंट होता है और कुछ ऐसे वर्ड जहांपर टी जो है वो मिसिंग होता है या आप बोल सकते हैं silent होता है तो चलिए शुरू करते हैं O, U, L O, U, L जो हमारा होता है हमें UD का sound देता है किसका sound देता है? UD और ऐसे word आज हम पढ़ेंगे जिसके अंदर L जो है वो silent होता है तो पढ़ते हैं W, O, U, L, D क्या बना? W, U, D तो आप देख रहे हैं इसमें L की अवाज तो बिल्कुल ऐसे लगी नहीं रही के आ रही है तो L जो है वो इसमें silent है ऐसे ही should S, H, O, U, L, D should पढ़ा जाएगा C, O, U, L, D could पढ़ा जाएगा could देखिए O, U, L हमारा जो O, U, L होता है यह हमें U, D का sound देता है किसका sound देता है? U, D का तो यह हमारा बन गया would, should और could इसमें हम दो चीजे देख रहे हैं एक तो O, U, L का sound देख रहे हैं कि वो हमें क्या sound देता है और एक हम इसमें देख रहे हैं कि L word जो है वो silent है तो हमारा एक ही word में दो चीजे हम सीख पा रहे हैं कि हम उनको प्रनाउंस करना भी सीख रहे हैं और जो उसमें silent letter है वो भी सीख रहे हैं चलिए, अब आगे बढ़ते हैं अब जो है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है The silent GH GH से ग भी बनता है तो देखिए GH से जो ग बना हमारा तो अब हम पढ़ते हैं इसके word तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है D-A-U-G-H-T-E-R D-A-U-G-H-T-E-R daughter क्या बना? daughter तो daughter में GH से हमें GH का sound ग हमारे पास कहां आ रहा है? नहीं आ रहा तो यहाँ पर GH का जो sound है वो missing है तो यह हमारे silent word हो जाएंगे कौन से? GH के तो यह हमारा बना daughter ऐसे ही naughty N-A-U-G-H-T-Y क्या बना? naughty next हमारा है eight E-I-G-H-T eight fight F-I-G-H-T fight बनेगा next हमारा है night N-I-G-H-T night बनेगा light L-I-G-H-T light बनेगा और फिर हमारा है goal G-H-O-U-L goal ऐसे ही ghost G-H-O-U-S-T ghost और next हमारा है high H-I-G-H को हम high पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे? high अब आते हैं हम the the missing T अब हम पढ़ेंगे ऐसे word को जिसके अंदर T जो है वो missing है यानि कि ये T के T जो है वो इसमें silent है तो चलिए शुरू करते हैं which W-I-T-E-C-H which इसमें T जो है हमारा silent है missing है ketchup क्या पढ़ेंगे ketchup कैचप में हमारा T जो है वो silent है hitch क्या पढ़ेंगे hitch तो इसमें भी हमारा T जो है वो silent है hitch stitch क्या पढ़ेंगे stitch क्या पढ़ेंगे stitch तो हमारा T silent है pitch P-I-T-C-H क्या बन गया pitch क्या बना हमारा pitch तो next हमारा है watch क्या बना watch इसमें भी हमारा देखे T silent था इसमें भी हमारा T silent है watch क्या बना watch next हमारा है match क्या बना match इसमें भी हमारा T जो है silent है catch catch इसमें भी हमारा T silent है batch इसमें भी हमारा T silent है आगे next ओर वर्ड देखते हम इसके थोड़े से soften, क्या पढ़ेंगे? soften, soften में भी देखिए हमारा T silent है s-o-f-t-e-n, soften soften में हमारा T silent है which, which में भी हमारा T silent है often, इसे often नहीं पढ़ेंगे often पढ़ना गलत होगा, इसे हम often पढ़ेंगे often, तो इसमें भी हमारा T silent है Christmas, हम Christmas तो नहीं पढ़ते हैं वो हमारा pronunciation गलत होगा आप इसे Christmas पढ़ेंगे Christmas, तो इसमें भी हमारा T silent तो आपने देखा, आज हमने इस वीडियो में silent word सीखे और O, U, L से उड़ बनता है वो सीखा, हमने इसमें तीन silent word सीखे, L का silent word सीखा, के ऐसे word जिनमें L silent होता है, ऐसे word जिसमें GH silent होता है, ऐसे word जिसमें के T silent होता है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो और आपको यह help करे तो प्लीज मेरे चैनल को like, share और subscribe कीजी और ज्यादा से ज्यादा comment कीजी बाई बाई